आज सिर्फ टैंक फिटिंग करने वाला नहीं हूँ, बल्कि इसी टैंक के साथ और भी बहुत सारा चीज़ फिटिंग करूंगा। इन्फॉर्मेशन बहुत तगड़ा होने वाला है, क्योंकि पैसा बचाने वाला हूँ किसी दूसरे तरीके से। अब तरीका तभी समझ में आएगा जब वीडियो पूरा देखेंगे। तो चलिए ज़्यादा बकवास ना करते हुए सबसे पहले हम टैंक को झट और पट उठा लेते हैं। टैंक जब तक उठ रहा है तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, और सर जी चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और ये जो आप देख रहे हो इसका नाम है इको बेस स्टैंड। ये मेरे नाम से मैं मंगाया हूँ गांव में, क्योंकि ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा पैसा सेव करने वाला है। कैसे, चलिए बताते हैं। सबसे पहले हम इसे खोल के दिखाते हैं। ये जो है आपका फिलहाल 500, 750 और 1000 लीटर तक का अवेलेबल है। हर साइज का प्राइस अलग है। डिस्क्रिप्शन चेक करिए, अगर 2000 लीटर का भी मिलता है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा 2000 लीटर का। ये सिस्टम काफ़ी लोगों के लिए नया हो सकता है इको बेस स्टैंड, लेकिन इसका फ़ायदा डायरेक्ट आपका water tank को मिलेगा। ये मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, किसी ने बताया नहीं है, क्योंकि इतना साल काम करने के बाद कुछ मैं नोटिस किया हूँ और आप मुझे ये पता चल चुका है जो क्या क्या फ़ायदा होने वाला है। ऐसे तो बहुत सारा चीज़ वीडियो में बताते रहूँगा। सबसे पहले इसे हम रख देते हैं। ये अगर आप लगाते हो तो आपका टैंकी को कमज़ोर होने से बचाएगा। जी हाँ, कैसे? देखिए कंक्रीट जो है ना धूप में बहुत ज़्यादा गर्म होता है, और स्टैंड जो है पीवीसी वो भी गर्म होता है, लेकिन बहुत जल्द ठंडा हो जाता है। आपको पता है कंक्रीट जब धूप में गर्म होता है वो ठंडा होने में काफ़ी टाइम लेता है, और धूप, कंक्रीट का गर्म और पानी, ये तीनों चीज़ जब रहता है ना, टैंक को धीरे धीरे डैमेज करता है, पापड़ जैसे बना देता है। दो साल तीन साल बाद जो है वो टैंक का स्ट्रॉन्ग जो है वो कमज़ोर हो जाता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आगे और भी बहुत सारा चीज़ बताऊंगा, जैसे कि टैंक फिटिंग करने का तरीका। हम लोग बहुत सारे लोग क्या करते हैं, गर्म करके करते हैं, ड्रिल मशीन से, ग्राइंडर मशीन से होल करते हैं, लेकिन ये जो है ये भी बहुत सिंपल तरीका है। ये टैंक निपल देख लीजिए, बिल्कुल अलग सिस्टम का है, जिसमें बाहर एफएबीटी नहीं लगेगा। ऐसे होल करने में ज़्यादा टाइम नहीं जाता है, लेकिन ये ध्यान देना पड़ता है। क्या ध्यान, मतलब इसका जो है ना सिस्टम होता है, जैसे कि मार्किंग किए हो उसके बाद एक अंदर आदमी होना चाहिए, किस लिए, ईंट पकड़ के रखने के लिए। अगर ये नहीं पकड़ेंगे आप तो आपका टैंक क्रैक होने का चांसेस रहता है। आप निपल को गर्म करके भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ जो है ये गांव है और यहाँ पर कोई गर्म करने का ऑप्शन नहीं है। इसका मतलब ये नहीं ये चीज़ गलत है, ये भी सही है और परफेक्ट है। मतलब आप गर्म करके जब लाओगे ना, वो जितना टाइम लग जाएगा उससे बेहतर है ये आपका पाँच मिनट भी नहीं जाएगा, हो जाएगा होल, और बिल्कुल साइज का होगा। बस एक दो बार आपको ट्राई करना चाहिए, देख लेना चाहिए किसी से, और अगर आप एक्सपीरियंस हो काम के लिए तो ये चीज़ आप आराम से कर सकते हो। अब चलिए हम टैंक निपल टाइट करते हैं और अंदर जो है वो भाई बैठे हैं, इसका ईंट को हम निकाल के बाहर फेंक देते हैं। देखिए इको असिस्टेंट जो है ना उसका खर्च भी ज़्यादा नहीं है। अगर आप ऑटली बनाते हो उसमें क्या है, आप एडजस्ट नहीं कर सकते, मतलब बना दिए जहाँ पर वहीं पर फिक्स है, बाद में आप थोड़ा सा भी खिसका नहीं सकते। लेकिन इको बेस स्टैंड आपका क्या है वो आप खिसका सकते हो। अब जो है मेरा टैंक निपल टाइट हो गया, अब हम इको बेस स्टैंड के ऊपर रखेंगे। देखिए इसके ऊपर ऐसे रख के आप इसे किसी भी जगह में, किसी भी एरिया में चाहे आज आप इस जगह में फिट कर दिए हो, अगर आप बाद में चाहते हो नहीं यहाँ पर मुझे कुछ और करना है, टैंक को मुझे और किसी जगह में खिसकाना है, तो वो जो आप सीमेंट का ओटली बनाएंगे ना वो आपका वेस्टेज चल जाएगा, फालतू में फिर दूसरे जगह बनाना पड़ेगा। लेकिन ये आप क्या है, इसे आपको बनाना नहीं पड़ेगा, दूसरा मंगवाना नहीं पड़ेगा। देख लीजिए पूरा फिक्स टू फिक्स बैठा है और ये आप जहाँ पर चाहिए आप ऐसे खिसका सकते हैं। ये एक हज़ार लीटर का है और एक हज़ार लीटर का टैंक भी है, अलग अलग साइज का आपको मिलता है, ठीक है। इसमें और भी एक फ़ायदा है, सीमेंट का ओटली में एक चीज़ आपका टैंक को ख़राब कर देगा, बाद में कीड़ा भी तो जमेगा और इसमें क्लीन भी आप इजीली कर सकते हो। अब सबसे पहले हम इसे फिटिंग कर लेते हैं जल्दी जल्दी। ये टैंक निबल मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि इसमें मुझे एफ मारने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली टी मारा और ई आर पाइप लगाया सीधा देखने के लिए। अब उसके बाद जो है मुझे क्या करना है, बल्ब लगा दूंगा और उसके बाद यूनियन। वहाँ एफ एक रहता है ना, तो वो क्या है बाद में घूम जाता है, बहुत परेशानी करता है। ऐसा नहीं है वो बुरा है, लेकिन उससे ये वाला जो है शॉर्ट एंड सिंपल है। उसमें टेबलॉन टेप वगैरह देकर टाइट करना पड़ता है, इसमें कोई टाइट का ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली टी लगाओ, एयर पाइप लगाओ और काम निकल जाओ आगे। जैसे कि यहाँ पर बॉल वाल्व लगाया और उसके बाद यूनियन, फिर लाइन कनेक्शन। देखिए ओवरफ्लो का जो लाइन है ना, इसी एयर पाइप में से दूंगा, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर ओवरफ्लो आप एयर पाइप में से देते हो तो यहाँ पर जिस तरीके से हम पाइप काटे हैं ना, उसी तरीके से आप भी काटिएगा, क्योंकि सीधा में अगर रख देते हो तो कोई भी चिड़िया जो है ना आकर उसमें कुछ दाना वाना रखने की कोशिश करती है और वो पाइपलाइन में जाता है और आपका नल में जाके ब्लॉक होने का कोशिश होता है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, जैसे कि यहाँ क्रॉस तरीके से रखा हूँ, कोई भी चिड़िया आकर रख नहीं पाएगी। और एक जो है आपका एयर पाइप के लिए ऊपर, वहाँ भी आपको इस तरीके से क्रॉस टुकड़ा रखना पड़ेगा, यहाँ चिड़िया से बचने के लिए।
और एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा, U P V C C P V C bulb जो सॉल्वेंट से लगाते हो उसे लगाने के बाद पाँच दस मिनट बाद फिर से एक बार ऑपरेटिंग इस तरीके से कर दीजिएगा। जब लगाते वक्त है तब भी एक बार कर दीजिएगा, इसलिए क्योंकि वो चिपक जाता है या फिर वो थोड़ा सा जाड़ा हो जाता है तो बल्ब वाल्व आपका जल्दी ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पर जो है ये Eco Base स्टैंड में आते हैं, इसका बहुत सारा फ़ायदा बताते हैं।
एक आपका टैंक को डैमेज नहीं करेगा जितना ब्रिक या कंक्रीट करता है, क्योंकि कंक्रीट और ब्रिक जो है आपका बहुत ज़्यादा गर्मी रखता है और धीरे धीरे निकालता है, इतना जल्द ठंडा नहीं होता है। लेकिन आपका पीवीसी का जो स्टैंड है वो आपका डैमेज नहीं करेगा टैंक को। और एक चीज़ है इसमें क्या है मालूम है, स्टैंड जो है आपका कीड़ा नहीं जमेगा नीचे, क्लीन कर सकते हो। और आपका कंक्रीट या फिर आपका ब्रिक का रखते हो तो वहाँ पर आप देखेंगे एक हेलचानी पड़ता है, सेवला जिसे बोलते हैं, और वहाँ फिर किसी किसी में देखिएगा पेड़ भी उग जाता है गाज में,
गाज वहाँ पर निकल जाता है टैंक के साइड में या फिर टैंक भी क्रैक करता है। बहुत सारा तरीके से आपका टैंक को डैमेज करेगा, लेकिन पीवीसी में आपका कोई चीज़ डैमेज नहीं करेगा। धूप का गर्मी से जो डैमेज होने का चीज़, वो चीज़ को बचाएगा। ये चीज़ जो है मेरा आज चौदह पंद्रह साल का एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। ये आज सिर्फ दो साल या एक साल का मेरा काम नहीं है, काफ़ी दिन का है। और एक चीज़ है इसमें जो आप बोलोगे ना स्लिप करेगा, रिस्क है, कोई रिस्क नहीं, इसे आप क्लीन कर सकते हो इजीली उठ के। लेकिन इसके ऊपर क्या है, दो तीन आपको ईंट रख देना पड़ेगा। इस तरीके से, इस तरीके से ईंट रख दीजिए या फिर कुर्सी लेके आ जाइए। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके अंदर आप उतर के क्लीन कर सकते हो बहुत ही इजीली। ऐसा नहीं इस प्रोडक्ट का हम प्रमोट कर रहे हैं, ये वाकई में अच्छा चीज़ है, इसकी वजह से आप लोगों को बता रहा हूँ, क्योंकि इसमें आपका टैंक बचाएगा और काफ़ी ज़्यादा लंबा लास्टिंग देगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए।
और बाकी अगर आप इसे अमेज़न में ख़रीदना चाहते हो तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा, क्योंकि उसका कोरियर चार्जेस एक्स्ट्रा लगता है। डायरेक्ट इसका Contact Number भी दूंगा, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके डायरेक्ट भी आप खरीद सकते हो।
और अगर किसी को Wholesale/Distribution चाहिए तो वो भी Contact Number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से कॉन्टैक्ट करके आप Wholesale/Distribution ले सकते हो। फिर मिलते हैं किसी दूसरे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।